ओम शांति। 22 जून 2023 की साकार मुरली से Homework. aj ki Murli से हम लक्ष्य लेंगे, कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर स्वर्ग का मालिक बनना, बनने का पुरुषार्थ करना है। तो कर्मातीत अवस्था के लिए आज हम देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करेंगे। तो बाबा ने कहा, देही अभिमानी बनो, देह का भान छोड़ो। इसके लिए विधि बताई, देह सहित सब संबंधों से ममत्व को मिटा करके ट्रस्टी होकर के रहो। तो जितना तुम निराकार बनते जाएंगे, इस देह से ममत्व टूटता जाएगा, क्योंकि निराकार बनेंगे तो निराकार बाप को भी याद कर सकेंगे। फिर देही अभिमानी बनने की दूसरी विधि बाबा ने बताई, पुरानी दुनिया से तुम्हारी दिल हट जानी चाहिए। जो पुराना मकान होता है तो उससे दिल हट जाती है, क्योंकि ये पुराना ही दुनिया अब ख़त्म होने वाली है। तो स्मृति में रखना है, हम ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण हैं। इस समय ब्रह्मा के द्वारा हमें बाप रचते हैं। बाप तो समुख है, लेकिन माँ हमारी गुप्त है, तो ब्रह्मा को बोलते हैं बड़ी माँ। फिर उसके साथ निरंतर याद करने के लिए बाबा ने कहा, मुख से या मन से सिमरन करते रहो बाबा का निरंतर। रात को जीतने वाले बन करके, रात को नींद को जीत करके भी बाप को याद करना है। जब सारा दिन बाप का सिमरन रहेगा, इसीलिए गायन है सिमर सिमर सुख पाओ। जब हम बाबा का सिमरन करते रहेंगे तो खुशी का पारा चढ़ेगा, और जब हम बाबा का सिमरन करेंगे तो किसी भी प्रकार का हमें हिसाब किताब नहीं रहेगा। बाबा को सिमरन करने के लिए तो हमें बार-बार इस बात पर अटेंशन रखना है कि हमें याद का चार्ट रखना है। जब हमारा 8 घंटे का चार्ट पहुंच जाएगा तो हमारी कर्मातीत अवस्था स्वतः ही आ जाएगी। जैसे ही हमारी कर्मातीत अवस्था आती है, हिसाब किताब चुकतो हो जाते हैं और हम अनुभव की अथॉरिटी बन जाते हैं, माया से मुक्त हो जाते हैं। तो दूसरा है, बाबा ने ये अटेंशन दिलवाया हमें कि तुम्हें श्रीमत पर चलना है। श्रीमत पर चलने के लिए बाबा ने कहा, हर कदम बाबा की श्रीमत लेने से सर्व प्रकार की उलझनों से आप मुक्त हो जाएंगे। जैसे कि मकान खरीदना है, मोटर लेनी है, तो बाबा कहे भल मकान खरीदो, मोटर लो, एरोप्लेन में घूमो, धन है तो करो, लेकिन मुझे याद करो। फिर बाबा ने दूसरी श्रीमत दी, अगर बच्ची ज्ञान में नहीं चलती है तो उसकी तो शादी करनी पड़ेगी, बच्चा नहीं चलता है तो भले अपना कमाए। फिर बाबा ने दूसरी श्रीमत ये भी दी कि जब किसी को ज्ञान समझाते हैं, तीन चार लोग आते हैं तो अलग-अलग बिठा करके समझाना है, क्योंकि सबकी नवज को अलग-अलग समझाने से ही पता चलेगा और फिर उनका फॉर्म भी भराना है। तो इस श्रीमत का आज पालन करना है। फिर बाबा ने ट्रस्टी के लिए दूसरी बात यही बोली कि ट्रस्टी का अर्थ एक तो होता है श्रीमत पर चलना, दूसरा ट्रस्टी का अर्थ है बलिहार जाना। बाबा ने कहा इस समय तुम अपने तन मन धन से बाप पर बलिहार जाते हो, अपना सब कुछ बाप की सेवा में सफल कर बाप का मददगार बनते हो। जितना बलिहार जाते हो उतना ही वैकुंठ में तुम्हें ऊंच प्राप्ति होती है, क्योंकि जितने का उतना, जैसा कर्म वैसा फल हमें मिलता है। तो इसलिए अभी हमारा लेन देन है, एक्सचेंज चल रहा है, पुराना देना है नया लेना है। तो अपनी चेकिंग करनी है कि हम कहाँ तक बलिहार गए हैं। फिर कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करने के लिए कर्मों की गुह्य गति पर भी अटेंशन देना है। कर्म अकर्म विकर्म की गुह्य गति पर अटेंशन दिलाते आज बाबा ने कहा कि सतयुग में हर कर्म अकर्म होता है, क्योंकि वहाँ पर माया नहीं होती है। तो ऐसे श्रेष्ठ कर्म संगम पर ही बाबा हमें सिखलाते हैं। तो श्रेष्ठ कर्म यही है, खुशी का खजाना बांटना है और खुद भी खुश रहना है, मुरझाना नहीं है, फिर मूंझना भी नहीं है। फिर बाबा ने ये श्रेष्ठ कर्म बताया है कि आज हमें यहाँ अपने हर्षित चेहरा, आज सारा दिन ध्यान रखना है कि जितना हम बाबा की याद में रहेंगे उतना हमारा हर्षित चेहरा रहेगा, जितना श्रेष्ठ कर्म होंगे उतना हम हर्षित रहेंगे, जितना यहाँ हर्षित होंगे उतना ही भविष्य जन्म में भी हम हर्षित रहेंगे, क्योंकि जितना हम बाबा की याद में रहेंगे उतने हमारे हिसाब किताब चुकतू होंगे और हम कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर सकेंगे। इस तरह श्रेष्ठ कर्म के लिए याद और ज्ञान दोनों पर अटेंशन रखना है। तो हम इन बातों पर अटेंशन रखते हुए कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर स्वर्ग का मालिक बनेंगे। ओम शांति।